हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? comedy मूवी यानी कि एक ऐसी रेमेडी जिससे बीपी हो जाता है कम और हँसते हँसते निकल जाता है हमारा दम। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे एक्टर्स के बारे में बताऊँगा जो कि हमें हंसाते हंसाते हमें कॉमेडी का डोज दे सकते हैं अपनी एक्टिंग के दम पर। पंकज त्रिपाठी, ये एक ऐसे एक्टर है जो किसी भी रोल में फिट हो सकते हैं, इसलिए मैं इनको फादर का रोल देना पसंद करूँगा। कोरोना में जीना ज़रूर, टाइम पास करने के लिए देखना मिर्जापुर।
मस्त जोक मारा रे या हंस रे हलकट हंस।
देखो, पंचायत देखने के बाद मदर के रोल में क्वीन बन चुकी है नीता गुप्ता। इनकी सिंप्लिसिटी ही इनकी एक्टिंग का असली राज है। जितना रोल कैप्टन का होता है क्रिकेट में, उसी तरह लीड एक्टर का भी रोल उतना ही होता है एक फ़िल्म में। लीड एक्टर में सबसे अच्छा नाम आता है आयुष्मान खुराना। इनकी एक्टिंग, एक्सप्रेशन, डायलॉग्स देखकर मैं बस यही कहना चाहता हूँ कि मेरे लिए तुम काफ़ी हो। लीड एक्ट्रेस में सबसे ज़्यादा नाम आता है, लीड एक्ट्रेस में बेस्ट एक्ट्रेस लगती है मुझे भूमि पेडनेकर। जब से इन्होंने टॉयलेट फ़िल्म में काम किया है तब से लगा के अब तक ये मेरी फेवरेट एक्ट्रेस बनी हुई है। इनकी सिंप्लिसिटी प्लस इनकी नॉट ओवर एक्टिंग ही इनकी एक अच्छी एक्टिंग का राज है। ये बाकी एक्ट्रेस की तरह मेकअप से ज़्यादा अपनी एक्टिंग और कला पे ध्यान देती है। साइड रोल के लिए सबसे बढ़िया नाम मुझे लगता है वो है राजकुमार राव। देखो, राजकुमार राव तो हीरो से भी अच्छी एक्टिंग कर लेते हैं, पर मैं उनको एज अ साइड रोल में देखता हूँ क्योंकि उनका रोल ही कुछ इस तरह का होता है कि वो कि वो दोस्त के रोल में ज़्यादा फिट हो, तो मैं उनको साइड रोल में देखता हूँ। और इनकी प्लस पॉइंट की बात करूँ तो इनकी डायलॉग एक्सप्रेशन, इनके बोलने का ढंग, ऐसा लगता ही नहीं कि वो एक्टिंग कर रहा है, ऐसा लगता है वो रियल लाइफ में रियलिटी में एक्ट कर रहे हैं। देखो, अगर बात विलन की करें तो विलन कौन होता है यार जो हमें खाली टेंशन दे, जो खाली हीरो को टेंशन दे? नहीं यार, comedy मूवी में तो विलन का काम और भी बढ़िया हो जाता है, वो हमें हंसाता रहता है। तो मेरे लिए comedy मूवी के comedy मूवी के विलन में सबसे बढ़िया नाम आता है विजय राज। अगर हम बात करें रिलेटिव्स की, जैसे कि चाचा, ताऊ, नाना, तो इनमें मुझे सबसे बढ़िया रोल लगता है गजराज राव का। जी हाँ, हमने इनको देख रखा है शुभ मंगल ज़्यादा सावधान में। इनकी एक्टिंग इतनी बढ़िया होती है और इनकी इतनी नेचुरल एक्टिंग होती है और हमें इन, हमें यह असली जैसे लगते हैं अपने रिलेटिव, इसलिए मैं इनको रिलेटिव एक्टर्स में रखता हूँ।
तो देखो, यहाँ पर होती है मेरी वीडियो समाप्त। तब तक के लिए हँसते रहिए, खुश रहिए, comedy Movies देखते रहिए और कमेंट में लिखिए कि आपकी फेवरेट comedy Movies कौन सी है आयुष्मान की।
खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया।